हलो फ्रेंट्स, विल्कम टू प्रगती क्लासेश तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे एडवर्टाइजमेंट राइटिंग और जो हम करेंगे आज टू लेट के टॉपिक पे और आपको क्या करना है अपका नया बना हुआ घर किराय पे देना है तो इस चीज को लेकर आपको एडवर्टाइजमेंट लिखना है जो कि फिप्टी वर्ड से जादा नहीं होने चाहिए और आपको टू लेट कॉलम में लिखना है कई बार आपको यह टू लेट बताते भी को देखके ही समझना पड़ता है कि हां अगर यह रेंट पर देनी की बात चल रहे है तो इसका मतलब टूपिक क्या है तू लेट है इसलिए मैं कोई दिक्कत ही नहीं है हिंदुस्तान टाइम के लिखना है जिसमें सारी की सारी डीटेल्स देनी के लिए लिए कि कैसा तो कि मैं टूप में लिखना हम अपनी जो सारी चीजें वह लिखना शुरू करेंगे क्योंकि हमने देना है रेंट पे जो है जो है हमारा ग्राउंड फ्लोर तो उस चीज के लिए लिए खेंगे अबैलिवल और सपोस करो कि हमें ही ज़रूरत है तो स्रेंपे रिक्वाइड होगा available on rent basis the ground floor of a newly built house in स्वास्तिभिहार यह चीज आपको दिया हुआ था three bedrooms है जिसमें attached bath drawing come dining room के साथ एक large kitchen भी है garage है जिसके साथ car parking की facilities है यह सारा कुछ मिलेगा और rent जो expected है वो कितना है about 12,000 per month जिसमें government officers को prefer किया जाएगा और यहाँ पर contact telephone number आप टाल सकते हैं यहाँ पर हमेंने imaginary contact number को डाला है उसके बात क्योंकि आपको question में ना mention था तो इसलिए आपको यहाँ पर भी अपना ना mention करना पड़ेगा साथ में अपना address mention कर सकते हैं और उसके बाद आपका पूरा complete यह हो जाएगा क्योंकि आपका रिटाइजमेंट है 50 words से आपको जादा नहीं जाना है तो इसलिए ना कम word में हमें सारी चीजों को समेटना होता है तो इतनी beautiful ही तरीके से अगर लिखोगे तो यकीन मानिए आपके बिलकुल भी marks नहीं कटेंगे तो आई होप यह वीडियो आपको अच्छी लगए वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ सेर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटा फटे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए